भारत माता की बारत माता की इनकलाब बंडे बंडे आप सब लोगों का तहे दिल से बहुत-बहुत शुक्रिया इतनी तप्ती धूब के अंदर इतनी देर से इतनी बड़ी संख्या में आप लोग मेरा इंतिजार कर रहे हैं मैं आपका तहे दिल से बहुत-बहुत शुक्रियादा करना जाता हूं जितने लोग इस वक्त तीवी में देख रहे हैं उन सब दर्शकों का कावी में तहे दिल से शुक्रियादा करना जाता हूं सबको मेरा नमशकार सबको मेरा प्रिणाम दोस्तो सीधा जेल से मैं आप लोगों के बीच में आ रहा हूं आपके बीच में आके बहुत अच्छा लग रहा है पचास दिन के बाद अभी अभी मैं मेरी पतनी भगवन्तमान साथ हम लोग कनौर्ट प्लेस में हनुमान मंदिर में गये थे हनुमान जी का अशिरवाद लिया उनके दर्शन किये फिर शिवजी के मंदर गए शनी जी महाराज के पास गए उनका सबका अशिरवाद लिया बजरंग बली की खूब क्रिपा है हमारे उपर हमारी पार्टी के उपर देशवासियों के उपर उनी की क्रिपा से आज अचानक मैं आप लोगों के बीच में तो किसी को उमीद नही अधी की चुना के बीच में मैं जेल से बहारा जाओंगा लेकिन उपर बचरंग बली की गृपा है नुवान जी की गृपा है हम लोगों के उपर और चमतकार हुआ और आज मैं आप लोगों के बीच में हूँ दोस्तों हमारी आमाद्मी पार्टी एक छोटी सी पार्टी है दो राज्यों के अंदर है अभी दस साल पुरानी पार्टी है हमारी पार्टी को कुचलने में खतम करने में प्रधान मंत्री जी ने कोई कसर नहीं छोड़ी एक साथ हमारी पार्टी के चार टॉप के नेता जेल भेज दिये एक साथ अर्बिन केजलीवाग्ड, मनीज सिसोधिया, संजे सिंग, सतिंदर जैन बड़ी बड़ी पार्टियों के अगर चार टॉप के नेता जेल चले जाएं पार्टी खतम हो जाती है आम आदमी पार्टी के चार टॉप के नेता इन्होंने जेल भेज दिये उन्होंने सोचा कि पार्टी खतम हो जाएगी लेकिन ये पार्टी नहीं है ये एक सोच है जितना ये खतम करना चाते है उतना ये बढ़ती जाती है ये क्रश करना चाते है प्रधान मंत्री जी आम आदमी पार्टी को जो लोग मोदी जी से मिलने जाते हैं वो कई लोग हमें भी जानते हैं वो बाहर आके हमें बताते हैं कि आपके बारे में सबसे पहले मोदी जी से जो भी मिलने जाता है सबसे पहले वो केजरिवाल की और आम आदमी पार्टी की 10 से 15 मिनिट बात करते हैं उनको कहते हैं कि आने वाले समय के अंदर आम आदमी पार्टी ही देश को भविश्य देने वाली है वो खुद भी मानते हैं इसलिए वो चाहते हैं कि आज ही आम आदमी पार्टी को गड़ने से रोका जाए इनको कुचल दिया जाए यह ताना शाहिय है अगर उनको लगता है कि आम आदमी पार्टी आने वाले समय में बीजेपी को चैलेंज देने वाली है आप अच्छे काम करो आप देश को भविश्य दो आज आपकी सरकार एक इंदर के अंदर आप देश के लिए काम करोगे आम आदमी पार्टी को कोई पूछेगा ही नहीं ल इन्होंने आम आदमी पार्टी को कुचलने में कोई कसर नी छोड़ी छोटे से लोग है हम लोग छोटी सी पार्टी है 75 साल के अंदर इस कदर किसी पार्टी को और कि उसके नेताओं को प्रताडित नहीं किया गया जिस तरह से प्रधान मंत्री मोधी जी ने आम आदमी पार से लड़ रहा हूं देश के सबसे बड़े चोड उचक्के और डकैतों को उन्होंने अपनी पार्टी में शामिल कर लिया जिन लोगों को दस दिन पहले मोदी जी कहते थे सतर हजार करोड का इसने घोटाला कर दिया थोड़े दिन के बाद उसी आदमियों को अपनी पार्टी में शामिल करके किसी को दिप्ति सीम बना देते हैं और उनके सारे E.दय और C documentary के मामले खत्म कर देते हैं और कहते हैं मैं भरता चार से लड़ रहा हूं मैं मोदी जी को कहना जाता हूँ ब्रश्टाचार से अगर लड़ाई लड़नी है तो केजरी वाल से सीखो प्रधान मंत्री जी ब्रश्टाचार के खिलाफ लड़ाई केजरी वाल ने लड़ी है 2015 में जब दिल्ली में हमारी सरकार बनी थी हमारे एक मंत्री का एक ओडियो मेरे पास किसी ने वाटसअप कर दिया उस ओडियो में मेरा मंत्री किसी दुकान वाले से पांच लाक रुपे मांग रहा था किसी मीडिया वाले को नहीं पता था विपक्ष को नहीं पता था अप लोगों को याद होगा मेंने अपने खुद मंत्री को SBI के हवाले कर दिया जेल बेज दिया था अपने मंत्री को ये होती है भृष्टाचार के खिलाफ मलाई पंजाब के अंदर मेरा एक मंत्री भृष्टाचार में मिरे को पता चला कि वह पैसे मांग रहा है वहाँ पे मान साब ने उसको किसी को भी विपक्ष को नहीं पता था, मीडिया को नहीं पता था, हमने अपने मंत्री को उपा के जेल में भेज लिया तुम देश के सारे चोर उचके डखैतों को अपनी पार्टी में शामिल कर लो और केजरी वाल को जेल वेजदोर कहो मैं बरस्टा चार के खिलाफ लड़ रहा हूं तो आप बरस्टा चार के खिलाफ नहीं लड़ रहें परदान मंत्री जी आप देश वासियों को बेवकूप मत समझो बच्चे बच्चे के जुबान के उपर हो रहा है कि सारे चोर चक्कों को अपनी पाटी में शामिल करके और यडी और सीबेय के सारे केसे उलके रफा रफा कर देशirsty किसी कोई केस नहीं होगा कोई मामला नहीं होगा तब भी मैं तुम को गिरफ़तार कर सकता हूं एक बेहद खतरनाक मिशन चालू किया हुआ है प्रधान मंत्री जी ने बहुत ही खतरना हुआ देश वासियों को यह समझने की अब जब मैं बोलने जा रहा हूं समझने की जरूरत है उस मिशन का नाम है स और जितने बीजेपी की नेता उनको सब को निपता देंगे उनकी राजनीती खतम करते जाएंगे उनको सबको निपड़ाते जाएंगे विपक्ष के अंदर आज इनों ने मनीज सिसोधिया को जेल बेज दिया, संजय सिंग को जेल बेज दिया, सतिंदर जैन को जेल बेज दिया, केजणिवाल को जेल बेज दिया, हिमन सोरेन को जेल बेज दिया, मंता दीदी के कई मंत्रियो को जेल बेज दिया के सीम के पीछे पड़े हैं अगर यह चुनाव पीच जीत गए मेर से लिखवा लो एफिडेविट के उपर थोड़े दिन के बाद मंता दीदी जेल में होंगी तेजसभी आदफ जेल में होगा स्टेलिन साफ जेल के अंदर होंगे पिनरही विजेन जेल के अंदर होंगे जितने ही विपक्ष के नेता हैं यह सारे जेल के अंदर होंगे अगर यह चुनाव जीत गए इन्होंने बीजेपी का एक नेता नहीं छोड़ा अडवानीची की राजनीती खतम कर दी मुर्ली मनवर जोशी की राजनीती खतम कर दी सुमित्रम आजन की शिवर शिवराज सिंग चोहान जिसने मद्यपरदेश का चुनाफ जीत के दिया इन लोगों ने शिवराज सिंग चोहान ने उसको मुख्यमंतरी ने बनाया उसकी राजनीती खतम कर दी वसंद्रा राजी की राजनीती खतम कर दी डॉक्टर रमन सिंग की राजनीती खतम कर दी अब किसका नंबर है योगी अदिप्तिनाथ अगर ये चनाफ जीत गए मेर से लिखवालत दो महीने के अंदर उत्तर प्रदेश का मुख्यमंत्री बदन देंगे योगी अदिप्तिनाथ की राजनीती खतम करेंगे उनको भी निप्टा देंगे यही तानाशाही है दोस्तों वन नेशन वन लीडर ये चाहते हैं एक यह तानाशाह इस देश के अंदर बचेगा एक यह तानाशाह इस देश के अंदर बचेगा हमारा देश बहुत महान है चार हजार पांच हजार साल पुराना हमारा देश है इसके पहले पिछले चार हजार साल में कई मौके आए जब इस देश के ओपर ताना शाहों ने कबजा करने की कोशिश की लेकिन हमारे देश के लोगों ने उन ताना शाहों का तखता उखाड़ के फेक दिया जब जब हमारे देश में ऐसा मौका आया कि ताना शाह ने हमारे देश के ओपर गब्जा करने की कोशिश की इस देश की जंता ने उसका तखता उखाड़ के फेक दिया आज एक ताना शाह इस देश से जनतंत्र खतम करना चाहता है आज एक ताना शाह इस देश से लोक्षाही खतम करना चाहता है मैं पूरे तन्मन धन से लड़ रहा हूं संगर्श कर रहा हूं उस ताना शाह के खिलाव 140 करोड़ लोगों का साथ चाहता हूँ मेरे अकेले के करने से नहीं होगा 140 आज मैं आप लोगों से भीख मांगने के लिए आया हूँ 140 करोड़ लोगों से 140 करोड़ लोगों से भीख मांगने के लिए हूँ मेरे देश को बचा लो मेरे भारत वर्ष तो बचा लो मेरे भारत वर्ष तो बचा लो मेरे दोफ मेरे देश को मैं सुप्रीम कोड का बहुत बहुत शुक्रियादा करना चाहता हूँ कि उन्होंने किस दिन दिये हैं एक एक दिन में 24 घंटे है है। आश करूँ पूरे देश भंगा इस ताना शाही को रोकने के लिए दोस्तों जितनी मेरे अंदर ताकत है मैं मेरा सब कुछ कुर्बान है देश के लिए मेरे खून का एक एक कत्रा मेरे देश के लिए मेरे शरीर का एक कत्रा मेरी जिंदगी का एक पल मेरे देश के लिए मेरे देश को गचाने के लिए मैं पू मेत्वपून बात करने जा रहा हूं उसको ज्ञान से सुनना है यह लोग इंडिया गठवंदन से पूछते हैं आपका प्रधानमंतरी कौन होगा मैं बीजेपी से पूछता हूं आपका प्रधानमंतरी कौन होगा आप लोग सोच रहे होंगे केजडी वाल क्या बात कर रहा है मोदी जी होंगे नहीं मोदी जी अगले साल 17 सितंबर को 75 साल के हो रहे हैं BJP के अंदर 2014 में मोदी जी खुद ने रूल बनाया था कि BJP के अंदर जो भी 75 साल कोगा उसको रिटायर कर दिया जाएगा सबसे पहले अडवानी जी को रिटायर किया गया उसके पहाद मौडली मरोर जोशी जी को रिटायर किया गया कि फिर सुमित्रा महाजन को रिटायर किया गया फिर यश्वन सिना को रिटायर किया गया अब मोदी जी अगले साल 17 सितंबर को रिटायर होने वाले हैं तो मैं बीजेपी से पूछना चाहता हूं आपका प्रधानमंत्री का दावेदार कौन है दोस्तों अगले साल 17 सितंबर तक अगर इनकी सरकार बनी तो उस पर भी आऊंगा मैं अगर इनकी सरकार बनी तो पहले अगले दो महिने में योगी जी को निपताएंगे ये और उसके बाद मोदी जी के सबसे खास अमिच्छा को ये दान बंत्री बनाएंगे तो मैं लोगों को देश के लोगों को अगा करना चाहता हूं मोदी जी अपने लिए वोट नहीं मांग रहे मोदी जी अमिच्छा को प्रधान मंत्री बनाने के लिए वोट मांग रहे मैं पूछना चाता हूं मोहती जी से और हमिच्छा जी से ये मोहती की कारंटी पूरी कौरेगा क्या आमिच्छा मोहती की कारंटी पूरी करेंगे जब आप अगर जो जो वैसे तो मेरे को लगता मैं भी आँगा उसके ओपर मुझे नहीं लगता इनकी सरकार बन रही है लेकिन जो जब Wijजेपी को वोट देने जाएं वो यह सोचकर जाना कि आप मोदी जी के नाम पे वोट नहीं दे रहें अब एक खुश ख़बरी है आप ऊब फर्पक्रिन के लिए खुश खबरी है उस सब को बता दे ना जो मैंने बाते कहीं है बडी सोच समझे के गई है वहां बैटके यही सोच रहा था पचास दिल से दोस्तों पूरे देश के मेरे को बाहर निकले हुए बीस घंटे हो गए इन बीस घंटों के अंदर भी मैंने रात बर में जन्ता से बात कर रहा था लोगों से फोन कर रहा था रात को आंधी आई दी पिछले बीस घंटे में मैंने जो बात चीत करी है कई बड़े-बड़े एक्सपर्ट से बात की चुनाव विशलेशकों से बात की सेफलोजिस्क से बात की जन्ता से बात की फोन पे लोगों से मेरा अपना आंक लन है कि चार जून के बाद इनकी सरकार नहीं बन रही मोगे सरकार नहीं दोस्तों अगर मैं गलत हूं तो मेरे को बताना हर्याना में इनकी सीट कम हो रही है राजस्तान में कम हो रही है करनाटक में कम हो रही है दिल्ली में कम हो रही है जिहार में कम हो रही है महराश्टर में कम हो रही है करनाटक में कम हो रही है बंगाल में कम हो रही है जारखंड में कम हो रही है बढ़ का रही है यूपी में कम हो रही है बढ़ का रही है बढ़ एक भी जगए इनकी सीटे नहीं बढ़ रही है मेरा अपना मानना और सट्टा बजार में भी मागवा वच्व चल रहा है इनकी 220 से 230 के बीच में सीट आ रही है उससे जागा सीट भी आ रही है मोदी सरकार नहीं बन रही है केंद्र में इंडिया गठवंदन की सरकार बन रही है आम आदमी पार्टी उसस सरकार का हिस्सा होगी डिल्ली को पूर्ण रज्य न charities अंगे टिल्ली का LG लोगों का ओज्जी ओगा इल्ली का अलजी दिल्ली औा गुजराब से आया हुआ अभी चल्टी ओचे के लोगों का इल्जी ओगा दिल्ली के लोगों का विकाहस है एक और पॉइंट है जब मैं जेल के अंदर था तो कुछ लोगों ने यह मुद्दा उठाया कि केजरिवाल सीयल पद से स्तीफा क्यों नहीं देता कि दोस्तों केजरिवाल को कभी किसी पद का लालच नहीं हुआ मैं अब मंत्री मुख्य मंत्री प्रदान मंत्री यह सब बन्ने नहीं आया इंकम टैक्स में कमिश्णर की नौकरी करता था कमिश्णर की नौकरी छोड़के दिल्ली की जुगियों के अंदर एक नी दो नी तीन नी दस साल तक मैंने दिल्ली की जुगियों के अंदर कांग किया है सुन्दर नगरी और नंगरी दिल्ली की जुगियों के इंकम टैक्स कमिश्णर की नौकरी छोड़के जब मेरे को दिल्ली की जंता ने पहली बार सीम बनाया असूलों के उपर उननचास दिन के अंदर सीम पद से इस्तीफा दे लिया था एक चप्रासी की नौकरी कोई नहीं छोड़ता सीम बनने के लिए लोग अपना दाया हाथ कटाने के लिए तयार होते हैं मैंने खुद से अपने आप सीम की कुर्सी को लात मार दी थी उननचास दिन के अंदर मेरे लिए सीम पद इंपॉर्टन नहीं है आज मैंने सीम पद से इस्तीफा क्यों नहीं दिया जेल जाने के बाद दोस्तों पिछले 75 साल में भारत वर्ष में इतने राज्यों के चुना हुएं इतने राज्यों के चुना हुएं दिल्ली के अंदर सबसे एतिहासिक बहुमत से आम आदमी पार्टी जीती 55-56 परसेंट वोड एक बार 67 सीट एक बार 62 सीट इतने भारी बहुमत से जीतने के बागजूद, जूटा केस, अब उनको पता है, वो हमें हरा नहीं सकते दिल्ली के अंदर, उन्हें पता अगले 20 साल तक दिल्ली में आम आदमी पार्टी को कोई नहीं हरा सकता, तो उन्होंने एक शड्यंत्र रचा, राजनेतिक शड्यंत्र रचा, केजरिवाल को ज तुम अगर जनतंत्र को जेल में कैद करोगे, तो जनतंत्र जेल से चला के दिखाएंगे दोस्ते, सरकार भी जेल से चला के दिखाएंगे, कतब इस तीफ़ा तुमारे ट्रैप में फसने वाले नियां, यह अगर हिमन सुरेन साब को भी स्तीफ़ा नहीं देना चीए था, ज करकार गिरा दो उसके मुख्यमिल्तरी को पकड़ की जेल में दो सरकत आज मैं अगर दिल्ली की जेल के अंदर रहके दिल्ली की जेल से इस्तीफानी देरा वो इस ताना शाही के खिलाफ संघश कर रहा हूं इसको समझ लेना है के जुरिवाल को किसी पद का लालचनी है सीम तो सौ सीम की कुर्सी देश के नाम कुर्बान हो जो मुझे पता चला मेरे जेल जाने से बहुत लोग भावो क्यों खासकर मेरी माँ बहने महिलाएं बहुत रोई कई उन्हें बहुत मंदते मांगी मैं सब का बहुत बहुत शुक्रियादा करना चाहता हूं जिन लोगों ने अपनी दुआएं बेजी हैं पूरी दुनिया भर से करोड़ों लोगों ने दुआएं बेजी उन्हें के आशिरवात का कमाल है कि आज मैं आप लोगों के बीच में हूँ आप लोग सब लोग सुखी रहें देश खूब तरक्की करें फले भूले आप सब लोग खूब खू झाला है झाला है